तो दोस्तों आज के इस video में हम लोग ये जानने वाले हैं कि आप अपने घर का bijli bill kaise check कर सकते हैं। तो दोस्तों कई बार हो, होता ही है कि हमारे घर का जब भी bijli bill का स्लिप है वो जब हमें दिया जाता है, जो भी रसीद है वो हमें दिया जाता है, तो कई बार वो गलती से खो जाता है। तो खोने के बाद हमें इस बात की जानकारी नहीं मिल पाती है कि हमारा जो बिजली का बिल है वो कितना आया है। तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रहा है तो ये video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस video में हम लोग ये जानने वाले हैं कि आप अपने घर का bijli bill kaise check कर सकते हैं और साथ ही साथ उसका जो पेमेंट है वो आप कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में भी हम लोग जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस video को। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में PhonePe की एप्लीकेशन को ओपन करना पड़ेगा। जी हाँ, आपके पास PhonePe का एप्लीकेशन तो होगा ही, तो आप सिंपली यहाँ पर PhonePe की एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। तो जब आप PhonePe के एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सो यहाँ पर जब आप इस पेज को थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ऐसे में यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बॉक्स में एक ऑप्शन दिया गया है रिचार्ज एंड पे बिल्स का, और इसी बॉक्स में से कुछ ऑप्शन है जैसे कि मोबाइल रिचार्ज, डीटीएच, और उसी में से एक ऑप्शन है इलेक्ट्रिसिटी का। आप इस ऑप्शन पे टैप कर दीजिए। इस ऑप्शन पे टैप करने के बाद अब आपको यहाँ पर अपना बिलर नेम चूज़ करना पड़ेगा। आपका जो भी बिल का है उसका क्या नेम है, जैसे कि अडानी इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिसिटी मुंबई, अजमेर विद्युत वितरण निगम। ठीक उसी तरह अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग बिजली का पोर्टल होता है, अलग-अलग कंपनीज होती है जो अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग बिजली प्रोवाइड करती है। तो आप इसकी जानकारी, आपका जो पिछला रसीद है bijli bill का, आप उसको वहाँ से देख सकते हैं। आपको बस वहाँ पर उस आपका जो भी बिजली का बिल है उसका नेम आपको नोट करना है, और नेम नोट करने के बाद वहाँ पर आपका bijli bill का जो भी कस्टमर आईडी है, जो भी कंज्यूमर नंबर है, वो आपको बस पता होना चाहिए। तो ये चीज़ें आप यहाँ पर अपने bijli bill का जो पुराना रसीद है उससे देख लीजिए। सो मान लीजिए मेरे केस में यहाँ पर मेरा जो bijli bill operator है वो North Bihar power distribution company limited है, तो मैं यहाँ पर इस ऑप्शन पे टैप कर देता हूँ। आप अपने केस में आपका जो भी है
आप उस पर क्लिक कर दीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो इस पेज में आपका जो भी सी ए नंबर है यानी कि कंज्यूमर आईडी, आप उस कंज्यूमर आईडी को यहाँ पर एंटर कर दीजिए और उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन है कंफर्म का, आप इस कंफर्म वाले ऑप्शन पे टैप कर दीजिए। और इस कंफर्म वाले ऑप्शन पे टैप करने के बाद आपका जो भी बिल वगैरह है वो कम्प्लीटली जनरेट हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे केस में यहाँ पर बिल डिटेल्स में यहाँ पर जिसके भी, भी नेम से यह कंज्यूमर आईडी है, जिसके भी नेम से आपका electricity bill आ रहा है वो उसका नेम आपको यहाँ पर शो करेगा। और उसके साथ ही साथ आपका जितने भी रुपीस का बिल आया हुआ है वो बिल अमाउंट भी आपको शो करेगा। मेरे केस में आप यहाँ पर देख सकते हैं चार सौ चालीस रुपीज़ का बिल अमाउंट है। तो कुछ इस तरह से आप PhonePe की ऐप का यूज़ करके अपना bijli bill check कर सकते हैं। और मान लीजिए आपको इस bijli bill को पे करना है तो पे करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में एक ऑप्शन है प्रोसीड टू पे का, आप इस ऑप्शन पे टैप कर दीजिए और इसके बाद दोबारा से यहाँ पर पे का ये जो ऑप्शन है आप इस पे वाले ऑप्शन पे टैप कर दीजिए। इस पे वाले ऑप्शन पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पर आपका जो भी यूपीआई पिन है उस यूपीआई पिन को एंटर करना पड़ेगा। आप जिस भी यूपीआई पिन का यूज़ करके ट्रांजेक्शन वगैरह करते हैं, पैसा वगैरह सेंड करते हैं, उस यूपीआई पिन को आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए और ऐसा करने के तुरंत बाद डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट से वह पैसा कट जाएगा और ये जो बिजली का बिल है ये इसका पेमेंट हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे ही जानकारी भरी वीडियोस को देखने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।